नमस्कार दोस्तों, आरबीएसई एनसीईआरटी कक्षा 6 से 10 पर आधारित पशु परिचर भर्ती 2024 के लिए भाग एक के अंदर हम देख रहे हैं राजस्थान की कला संस्कृति, क्लास नंबर 9 और रहेगी rajasthan ki lok deviya। लोक देवियों का ये भाग नंबर 2 है। भाग नंबर 1 हमने कल देख लिया था दोस्तों। संपूर्ण क्लासें, संपूर्ण सिलेबस पर आधारित संपूर्ण की संपूर्ण क्लासें अलग-अलग प्लेलिस्ट के अंदर आपको मिल जाएगी। तो जो भी साथी कंप्लीट क्लासें अभी तक अटेंड नहीं कर पाए हैं, प्लेलिस्ट में जाकर एक एक क्लास को अटेंड जरूर कर लें दोस्तों। चलिए दोस्तों, आज की इस क्लास को हम शुरू करते हैं। उससे पहले जिन साथियों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, लाइक कर दें, शेयर कर दें और जो नए साथी पहली बार चैनल पर आ रहे हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। सबसे पहले आज हमारी जो लोकदेवी आ रही है वो है चामुंडा माता दोस्तों। कौन सी है? चामुंडा माता। मुख्य जो मंदिर है इनका वो कहां पर है? मेहरानगढ़ दुर्ग जोधपुर में। एक बात फिर बता देता हूं, जिनके भी मैं स्टार बनाऊं ना, ये इंपॉर्टेंट मानकर चलना, जो आपके आरबीएसई एनसीईआरटी कक्षा 6 के 10 के मैटर में दिया गया है उस पर मैं स्टार बनाता हुआ चलूंगा दोस्तों। गुर्जर प्रतिहार राजवंश की कुलदेवी है, तो आपके गुर्जर प्रतिहार राजवंश है, क्वेश्चन बन सकता है यहां से भी। मारवाड़ के राठौड़ वंश की क्या है? आराध्य देवी। राठौड़ वंश की है आराध्य देवी दोस्तों। 30 सितंबर 2008 को प्रथम नवरात्रा के दिन मची भगदड़ से कई लोग मारे गए, जिसे मेहरानगढ़ दुखांतिका कहते हैं। ये क्वेश्चन ये मान के चलिए कि आरएस जैसी बड़ी भर्तियों में भी आ चुका है। मेहरानगढ़ दुखांतिका किसे कहते हैं, तो ये याद रखना है दोस्तों। और इस घटना पर सरकार ने ये जसराज चोपड़ा आयोग का गठन किया था। किस आयोग का गठन किया था? जसराज चोपड़ा आयोग का गठन किया था दोस्तों। चामुंडा माता मुख्य मंदिर मेहरानगढ़ दुर्ग जोधपुर, गुर्जर प्रतिहार राजवंश की कुलदेवी, मारवाड़ के राठौड़ वंश की आराध्य देवी। 30 सितंबर 2008 को प्रथम नवरात्रा के दिन मची भगदड़ से कई लोग मारे गए, इसी को कहा जाता है मेहरानगढ़ दुखांतिका दोस्तों। इस घटना पर राजस्थान की जो सरकार है उसने जसराज चोपड़ा आयोग का गठन किया था। तो जो साथी नोट्स बना रहे हैं स्क्रीनशॉट ले लीजिए यहां से। आगे चलते हैं, नेक्स्ट माता, नेक्स्ट हमारी है अंबिका माता। अब बहुत सारे साथियों के कमेंट आएंगे कि सर हम तो नोट्स बना नहीं रहे हैं, हमें तो नोट्स आपके चाहिए। तो Kuchaman Online Classes ऐप है हमारा, ऐप पर जाइए, ऐप के स्टोर में आपको ये नोट्स मिल जाएंगे। जो क्लास 10 होगी उसके बाद सभी नोट्स अपडेट कर दिए जाएंगे। अंबिका माता का जो मुख्य मंदिर है वो है जगत उदयपुर के अंदर, जिसका निर्माण करवाया था आलू रावल ने। किसने करवाया था? आलू रावल ने। अंबिका माता का जो मंदिर है उसको मेवाड़ का खजुराहो कहते हैं। क्या कहते हैं? मेवाड़ का खजुराहो कहते हैं दोस्तों। समझ गए?
खजुराहो मध्य प्रदेश में स्थित है और यहां पर 9 से 11वीं शताब्दी के मध्य चंदेल राजवंश के अधीन मंदिर स्थापत्य कला का निर्माण हुआ। यह मंदिर नागर शैली में बंधे हुए, यानी खजुराहो है कहां पर? मध्य प्रदेश में है। अब देखिए खजुराहो में हुआ क्या था, 9 से 11वीं जो शताब्दी है, 9 से 11वीं शताब्दी के मध्य चंदेल राजवंश वहां पर था, उसने मंदिर मंदिरों का स्थापत्य कला यानी मंदिरों का निर्माण करवाया नागर शैली के अंदर दोस्तों। उसी प्रकार का जो मंदिर है अंबिका माता का जगत उदयपुर में बना हुआ है, जिस उसको उसी वजह से नागर शैली में बना हुआ, उसी वजह से इसको मेवाड़ का खजुराहो कहा जाता है दोस्तों। अब देखिए मेवाड़ का खजुराहो तो है अंबिका माता मंदिर जगत उदयपुर, लेकिन राजस्थान का खजुराहो कहते हैं किराड़ू बाड़मेर में। किराड़ू के जो मंदिर है उनको राजस्थान का खजुराहो कहते हैं। हाड़ौती का या राजस्थान का मिनी खजुराहो, या तो हाड़ौती का खजुराहो पूछा जा सकता है या पूछा जा सकता है राजस्थान का मिनी खजुराहो। तो ये कहते हैं भंडदेवरा बारा को। किसको कहते हैं? भंडदेवरा बारा को दोस्तों। तो देखिए यहां से तो ये मान के चलिए अंबिका माता से हर एक कथन से आपके क्वेश्चन है ना वो इंपॉर्टेंट बन रहे हैं दोस्तों। ले लीजिए स्क्रीनशॉट, आगे चलते हैं फिर। अंबिका माता पढ़ लिया दोस्तों, आगे आती है अर्बुदा देवी दोस्तों। देखिए अर्बुदा देवी के बारे में, मुख्य मंदिर है माउंट आबू सिरोही। माउंट आबू का जो गुरु शिखर पर्वत शिखर पर्वत है ना, गुरु शिखर जो पर्वत शिखर है वहां पर स्थित है ये। उपनाम अदर देवी, उपनाम है अदर देवी। एक बात और बता देता हूं, माउंट आबू पे जो मुख्य मंदिर बना हुआ है उसकी ऊंचाई पूछी जा सकती है, क्योंकि यह बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और पांच मीटर ऊंचाई है। अब देखिए क्यों पूछी जा सकती है, क्योंकि जब हम माउंट आबू यानी गुरु शिखर की ऊंचाई देखते हैं तो हमारे आती है 1722 और 1727। ये जो पांच मीटर यहां पे 1727 हो रहे हैं ना, ये इसी वजह से जो मुख्य मंदिर है ना इसकी वजह से ही हो रहे हैं दोस्तों, समझ गए। ये राजस्थान का सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित मंदिर है, इसे राजस्थान की वैष्णो देवी कहते हैं। क्या कहते हैं? राजस्थान की वैष्णो देवी कहते हैं। गुरु शिखर की जो ओरिजिनल जो पर्वत है उसकी ऊंचाई 1722 मीटर है, उसके ऊपर बना हुआ है अर्बुदा माता का मंदिर पांच मीटर का, और तब ऊंचाई हो जाती है इसकी 1727 मीटर। आ गया समझ में? तो माउंट आबू गुरु शिखर पर्वत शिखर पर बना हुआ है ये। उपनाम है अदर देवी जो इंपॉर्टेंट है। राजस्थान की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित मंदिर है ये। राजस्थान की वैष्णो देवी अर्बुदा देवी या अर्बुदा माता को कहा जाता है दोस्तों। ले लीजिए स्क्रीनशॉट।
नेक्स्ट लोक देवी आ रही है हमारे नकटी माता दोस्तों। नकटी माता का जो मुख्य मंदिर है वो है जय भवानीपुरा ग्राम गांव है या कस्बा है वहां पर, जो जयपुर ग्रामीण जिले में है। यह मंदिर गुर्जर प्रतिहार काल का है। किसका है? गुर्जर प्रतिहार काल का दोस्तों। नकटी माता की जो प्रतिमा है उसकी चो, जो चोर थे उन्होंने नाक चोरू ने काट ली, इसलिए यह नकटी माता कहलाई, नक नकटी माता कहलाई। अब देखिए पहले तो क्या था, इस प्रकार लिखा जाता था नकटी, बाद में क्या हुआ, आधा जो है ना ये हलंत वाला है इसको हटा दिया और सीधा नकटी माता कर दिया, नककटी माता, समझ गए। तो नाक किस माता की कटी हुई है? नकटी माता की। मंदिर जयपुर भवानीपुरा में है दोस्तों। नेक्स्ट है रानी भटियाणी, जिसका प्रमुख मंदिर है जसोल बालोतरा में, नया जिला बना ना बालोतरा, जसोल बालोतरा के अंदर। भाद्रपद शुक्ल त्रयोदशी को विशाल मेला रानी भटियानी का लगता है। भाद्रपद शुक्ल त्रयोदशी के दिन विशाल मेला रानी भटियानी का लगता है दोस्तों। यह भी इंपॉर्टेंट जानकारी आपके लिए रह सकती है। आ गया समझ में यहां से? इंपॉर्टेंट जानकारी, एक एक कथन आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे दोस्तों। ले लीजिए स्क्रीनशॉट, आगे चलते हैं। स्टार बना दूं एक बार जो इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आगे देखिए, आगे आ रही है घेवर माता दोस्तों। देखिए घेवर माता, मुख्य मंदिर नौचौकी की पाल रासमंद झील, जो रासमंद झील है उसमें बनी हुई है नौचौकी की पाल, वहां पर किनारे पर है घेवर माता का मंदिर। अब देखिए रासमंद झील की नींव घेवर माता ने रखी थी। ये एक, ये मूलतः एक क्या है, सती मंदिर है दोस्तों। रासमंद झील की नींव किसने रखी थी? घेवर माता ने दोस्तों। राजस्थान की एकमात्र लोकदेवी जो बिना पति के अकेली सती हुई थी। देख लीजिए, तीनों लाइन चार क्वेश्चन, तीनों लाइन चार क्वेश्चन आपके यहां से तैयार हो रहे हैं दोस्तों। स्क्रीनशॉट ले लो, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां से आते हैं एग्जाम में, आपके भी आ सकता है दोस्तों। घेवर माता, नौचौकी की पाल, रासमंद झील, रासमंद झील की नींव घेवर माता ने, घेवर माता का मंदिर सती मंदिर, एकमात्र लोकदेवी जो बिना पति के अकेली सती हुई वो घेवर माता है। आगे चलिए नेक्स्ट में, नेक्स्ट आ रही है सचियाय माता दोस्तों। देखिए सचियाय माता के बारे में, मुख्य मंदिर है ओसिया, जोधपुर ग्रामीण के अंदर, ओसिया है ना वहां पे। ओसिया का जो प्राचीन नाम है वो है उपकेश पटन। क्या नाम है? उपकेश पटन दोस्तों। सचियाय माता, दो सेकंड दोस्तों।
आगे चलिए मित्रों, सचियाय माता मुख्य मंदिर ओसिया जो जोधपुर ग्रामीण जिले में आता है। ओसिया का प्राचीन नाम था उपकेश पटन। ओसवाल जाति की क्या है? कुलदेवी है। ओसवाल जाति की कुलदेवी। इस मंदिर में माता की मूर्ति महिषासुर मर्दनी के रूप में, कैसे है? महिषासुर मर्दनी के रूप में। स्टार बना देता हूं पहले। यह मंदिर महामारू शैली यानी गुर्जर प्रतिहार शैली में बना हुआ आया हुआ एक बार क्वेश्चन। मंदिर का निर्माण परमार शासक उपलदेव ने करवाया था। सचियाय माता का मंदिर है, उसका निर्माण किसने करवाया था? परमार शासक उपलदेव ने। ओसिया को चौबीस मंदिरों की नगरी कहा जाता है। ओसिया को क्या कहा जाता है? सीधा आ गया कि राजस्थान के किस शहर को चौबीस मंदिरों की नगरी कहा जाता है, तो वो है आपका ओसिया। सचियाय माता को सांप्रदायिक सद्भावना की लोकदेवी कहा जाता है। जिस प्रकार रामदेव जी को कहा जाता है ना, हिंदू मुस्लिम सब बाग जो दर्शन करते हैं, उसी प्रकार सचियाय माता के भी हिंदू मुस्लिम सब दर्शन करते हैं दोस्तों। यह है सचियाय माता। इस यहां से भी अच्छे क्वेश्चन एग्जाम के अंदर बन सकते हैं। और जो लास्ट कथन है ना वो वेरी इंपॉर्टेंट है कि रामदेव जी की तरह सांप्रदायिक सद्भावना की लोकदेवता रामदेव जी की तरह सांप्रदायिक सद्भावना की लोकदेवी कौन सी? सीधा क्वेश्चन आ सकता है, समझ गए आप? तो सचियाय माता। आगे चलिए नेक्स्ट में, नेक्स्ट लोकदेवी है लटियाल माता दोस्तों। देखिए लटियाल माता के बारे में, मुख्य मंदिर कहां पर है? फलोदी, प्रॉपर फलोदी में नया जिला बना ना, प्रॉपर फलोदी मुख्यालय में। कला व पुष्करना ब्राह्मणों की क्या है ये कुलदेवी है दोस्तों। इस माता के रूप में खेजड़ी वृक्ष की पूजा की जाती है, इसलिए इसे खेजड़ बेरी राय भवानी भी कहते हैं। तीनों कथन तीनों इंपॉर्टेंट। लटियाल माता मंदिर फलोदी, कला व पुष्करना ब्राह्मणों की कुलदेवी। माता का अगर हम पूजन करते अपने घर में तो हम खेजड़ी को पूजते हैं, इसी वजह से देखिए नाम क्या रखा गया है, खेजड़ बेरी राय भवानी। खेजड़ बेरी राय भवानी, लटियाल माता का उपनाम है खेजड़ बेरी राय भवानी दोस्तों। नेक्स्ट लोकदेवी है चौथ माता, जिनका मुख्य मंदिर चौथ का नाम आ जाए ना, चौथ का बरवाड़ा कर देना। और ये कंजर जाति की क्या है? आराध्य देवी, कंजर जाति की आराध्य देवी है दोस्तों चौथ माता। ले लीजिए स्क्रीनशॉट एक बार यहां से। आगे चलते हैं फिर नेक्स्ट लोकदेवी की ओर। नेक्स्ट अगली लोकदेवी आ रही है हमारी जमवाई माता दोस्तों। मुख्य मंदिर है जमवा रामगढ़ के अंदर। मंदिर का निर्माण करवाया था दुल्ले राय ने। किसने करवाया था? दुल्ले राय ने। अन्य नाम है ना आपके, वो क्या है? अन्य नाम क्या है यहां पे देखिए एक बार, अन्नपूर्णा देवी।
आमेर के कच्छावा राजवंश की कुलदेवी, वेरी इंपॉर्टेंट, आमेर का कच्छावा राजवंश और उनकी कुलदेवी जमवाई या अन्नपूर्णा देवी। जमवाई माता के बारे में कहा जाता है सतयुग में मंगलाई, त्रेता युग में हड़वाई, द्वारपद युग में बुडवाई और कलयुग में जमवाई। यानी कि यहां से भी क्वेश्चन बन सकता है, सीधा पूछ लिया कि जमवाई माता के बारे में कहा जाता है कि सतयुग में मंगलाय, तो त्रेता युग में, और रिक्त स्थान देखिए चारों ऑप्शन दे सकता है। तो ये चीज आपको याद करनी है। लीजिए स्क्रीनशॉट। एक बार सभी साथी जो हमारे साथ पशु परिचर भर्ती से जुड़े हुए हैं उनसे कहना चाहता हूं कि जो हमारे नोट्स है ना, जो आपकी हमारी क्लास से ले रहे हैं, या तो आप 3 बार क्लास अटेंड कर लो, या ये नहीं कर पाते हो आप तो एक बार तो क्लास लो, एक बार तो आपको कंप्लीट क्लास लेनी है और 3 बार फिर नोट्सों को पढ़ना है। क्या करना है? नोट्सों को पढ़ना है। जिस दिन क्लास लेते हो ना उसी दिन नोट्स लिखो, या ऐप से कुछ दिन बाद आपको ऐप पर कंप्लीट नोट्स है वो मिल जाएंगे, तो वहां से प्राप्त करो। अगली लोक देवी कालिका माता, मुख्य मंदिर चित्तौड़गढ़ दुर्ग के अंदर। यह मूलतः एक सूर्य मंदिर है और मेवाड़ के महाराणा सज्जन सिंह ने इसका पुनर्निर्माण करवाया था। तो कालिका माता से रिलेटेड क्वेश्चन अगर बनता है आपके एग्जाम में तो वो बनेगा कि कालिका माता का मंदिर कहां पर स्थित है दोस्तों, समझ गए? तो वेरी इंपॉर्टेंट नहीं है, जितना आप सोच रहे हो उतना इंपॉर्टेंट नहीं बनेगा। थोड़ा सा यही याद रखना है कि यहां से जो क्वेश्चन बनेगा वो क्या बनेगा, समझ गए? आगे चलिए दोस्तों नेक्स्ट लोक देवी की ओर। सुगाली माता, 1857 की क्रांति, यह याद रख लो। सुगाली माता आप वहां पे भी पढ़ लोगे इतिहास में, अभी हम राजवंश पढ़ रहे हैं तो वहां पर पहुंचेंगे तो आपके आ जाएगी दोस्तों। यह आहुआ क्षेत्र के चांपावतु की क्या है, कुलदेवी है। इसे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की देवी भी कहते हैं। सुगाली माता की मूर्ति वर्तमान में पाली के बांगड़ संग्रहालय में स्थित है। देवी के 10 सिर व चौपन हाथ है। देवी के 10 सिर व चौपन हाथ है, इंपॉर्टेंट है। सुगाली माता की मूर्ति वर्तमान में कहां पर है? पाली के बांगड़ संग्रहालय में है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की देवी कौन सी है? सुगाली माता है। और आवा क्षेत्र के चंपावतु की कुलदेवी सुगाली माता है। तो देखिए फैक्ट ही फैक्ट है यहां पे। आगे चलते हैं नेक्स्ट लोक देवी की ओर। वो है आपका आमजा माता दोस्तों। कौन सी है? आमजा माता। नेक्स्ट लोक देवी आमजा माता, इंपॉर्टेंट है दोस्तों आपके लिए। मुख्य मंदिर है केलवाड़ा उदयपुर के अंदर। बीलू की कुलदेवी है। मुख्य मंदिर केलवाड़ा, बीलू की कुलदेवी। ये इस मंदिर की पूजा पद्धति श्रीनाथ जी मंदिर नाथद्वारा जैसी है। बन सकता है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्या बन सकता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है आपके लिए।
आमजा माता का जो मुख्य मंदिर है वो केलवाड़ा उदयपुर के अंदर स्थित है दोस्तों, समझ गए। अब देखिए भीलू की कुलदेवी है और मंदिर की जो पूजा पद्धति है वो श्रीनाथ जी का मंदिर है नाथद्वारा, वैसी की वैसी ही है दोस्तों। माता के मंदिर में एक पुजारी भील, भील बोपा होता है, दूसरा ब्राह्मण होता है। माता का मंदिर, आमजा माता का मंदिर है, उसमें दो पुजारी होते हैं, एक तो भील बोपा, दूसरा ब्राह्मण होता है दोस्तों। यह है आमजा माता, आपकी स्क्रीन पे ले लीजिए स्क्रीनशॉट। आगे चलते हैं। अगली लोक देवी, अगली लोक देवी है तुलजा भवानी माता। मंदिर कहां पर है? चित्तौड़गढ़ दुर्ग के अंदर। ये छत्रपति शिवाजी की क्या है? आराध्य देवी। छत्रपति शिवाजी की क्या है? आराध्य देवी दोस्तों। नेक्स्ट है बाण माता, जिनका मुख्य मंदिर भी कहां पर है? चित्तौड़गढ़ दुर्ग में। और अन्य मंदिर केलवाड़ा व नागदा उदयपुर में। केलवाड़ा नागदा दो मंदिर है उदयपुर जिले के अंदर। और ये मेवाड़ के गुहिल वंश की कुलदेवी है, मेवाड़ के गुहिल वंश की कुलदेवी है दोस्तों। तुलजा भवानी माता और बाण माता दोनों ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अभी बता रहा हूं क्वेश्चन यहां से भी बन सकता है आपके। आगे चलिए, अगला बदाना माता दोस्तों। आगे देखिए, मुख्य मंदिर है कोटा में। बदाना माता मुख्य मंदिर कोटा में। यहां पर मूठ पीड़ित व्यक्तियों का इलाज होता है। और कोटा राजवंश की क्या है ये? कुलदेवी है। कोटा राजवंश की क्या है ये? कुलदेवी बदाना माता। मुख्य मंदिर कोटा में, मूठ पीड़ित व्यक्तियों का इलाज होता है और कोटा राजवंश की कुलदेवी बदाना माता दोस्तों। केवाई माता मुख्य मंदिर है किणसरिया डीडवाना कुचामन जिले के अंदर। नया जिला बनेगा तो कुचामन सिटी लगेगा, लेकिन अभी क्या है कि उसकी आधिकारिक घोषणा नहीं हुई है कुचामन सिटी जिले की दोस्तों। तो डीडवाना कुचामन में है ये। दैया राजवंश की कुलदेवी है ये केवाई माता, दैया राजवंश की क्या है? कुलदेवी। मंदिर का निर्माण चौहान शासक दुर्लभराज के सामंत चच ने करवाया था और बहुत बार एग्जामों में आया भी है दोस्तों कि जो दुर्लभराज, चौहान शासक दुर्लभराज, उसके सामंत थे चच, उन्होंने किस मंदिर का निर्माण करवाया था। तो इंपॉर्टेंट आपके लिए ये रह सकता है दोस्तों। आ गया समझ में? बदाना माता और केवाई माता। आगे चलिए, आगे आ रही है कुशाल माता। कुशाल माता का मंदिर है बदनौर ब्यावर जिले में, बदनौर ब्यावर में है दोस्तों। और मंदिर का निर्माण महाराणा कुंभा ने बदनौर विजय के उपरांत किया था। बदनौर विजय के उपरांत महाराणा कुंभा ने कुशाल माता के मंदिर का निर्माण है वो करवाया था दोस्तों। तो कुशाल माता के मंदिर का निर्माण किसने करवाया, क्वेश्चन बन सकता है। सकराय माता, सकराय माता का जो मुख्य मंदिर है वो है उदयपुर वाटी नीम का थाना, उदयपुर वाटी नीम का थाना दोस्तों। खंडेलवालू की क्या है? कुलदेवी। सकराय माता खंडेलवालू की कुलदेवी है और इस देवी को प्रथम बार इंटरनेट पर जारी किया गया। पहली बार इंटरनेट पर जाने होने वाली लोक देवी सकराय माता है, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है आपके लिए, समझ गए? तो कुशाल माता और सकराय माता देख लीजिए एक बार, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आगे चलते हैं फिर। अगली लोकदेवी लोकदेवी आ रही है शाकंभरी माता, जिनका मुख्य मंदिर है सांबर जयपुर ग्रामीण में। मंदिर का निर्माण वासुदेव चौहान है। वासुदेव चौहान कौन थे बताइए? चौहान वंश के या चौहानों के संस्थापक कौन थे? वासुदेव चौहान। उन्होंने शाकंभरी माता का जो मंदिर है उसका निर्माण करवाया था। और यह राज्य की सबसे प्राचीन लोक देवी, राज्य की सबसे प्राचीन लोक देवी शाकंभरी माता है दोस्तों। इंपॉर्टेंट है आपके सभी के सभी फैक्ट यहाँ पे। राजेश्वरी माता मुख्य मंदिर भरतपुर में है और भरतपुर के जाट राजवंश की कुल कुलदेवी है। तो राजेश्वरी माता का मंदिर भरतपुर में, भरतपुर के जाट राजवंश की क्या है? कुलदेवी। भरतपुर के जाट राजवंश की क्या है ये? कुलदेवी है दोस्तों। शाकंभरी माता, राजेश्वरी माता दोस्तों। आ गया समझ में यहां से, शाकंभरी माता और राजेश्वरी माता। आगे चलते हैं नेक्स्ट लोक देवी की ओर, जो है बवाल माता दोस्तों। बवाल माता का जो मंदिर है वो मेड़ता नागौर में है और देवी का देवी को आज भी शराब चढ़ती है। बवाल बवाल गांव है बवाल ही है मेड़ता के अंदर, वहां पर बवाल माता का मंदिर है और देवी को आज भी शराब का सेवन यानी शराब चढ़ाई जाती है दोस्तों। अब देखिए ये तो हो गई मुख्य लोक देवियां, लेकिन कुछ अन्य लोक देवियां हैं जिनके बारे में हमें जानकारी लेनी है कि इनका मंदिर कहां पर है या इनका उपनाम क्या क्या है दोस्तों। इंपॉर्टेंट, यहां से सीधे क्वेश्चन बनेंगे तो यहां से आपको थोड़ा ध्यान से देख लेना है। मरकंडी माता निमाज पाली के अंदर मंदिर है। धनोप माता धनोप गांव शाहपुरा के अंदर इनका मंदिर है। विरात्रा माता चौहटन बाड़मेर में मंदिर है और विरात्रा माता का अन्य नाम है वाकल माता। Fact important. इसके अलावा विरात्रा या वाकल माता बोपू की क्या है? कुलदेवी है। बोपू की क्या है ये? कुलदेवी है दोस्तों। छीच माता तलवाड़ा बांसवाड़ा में मंदिर है। और छीक माता, छीच माता है ना, छीच है उसका तो तलवाड़ा में मंदिर, जबकि छीक माता का मंदिर जयपुर जिले में, जयपुर ग्रामीण जिले के अंदर है दोस्तों।
जिलानी माता बहरोड, कोटपुतली बहरोड नया जिला बना है, उसमें बहरोड है, बहरोड कस्बे में जिलानी माता का मंदिर स्थित है दोस्तों। तो मरकंडी माता निमाज पाली, धनोब माता धनोब शाहपुरा, विरात्रा चोटन बाड़मेर में वाकल माता के नाम से जानते हैं और भोपू की है कुलदेवी। छीच माता का तलवाड़ा बांसवाड़ा में मंदिर है, छीक माता का जयपुर ग्रामीण में मंदिर है और जिलानी माता का बहरोड कोटपुतली में मंदिर है दोस्तों। लीजिए स्क्रीनशॉट, आगे चलते हैं। आगे देखिए, आगे राठासन देवी, राठासन देवी का जो मंदिर है वो कैलाशपुरी उदयपुर में है। कहां पर है? कैलाशपुरी उदयपुर में। कोडिया देवी, कोडिया देवी बारा में मंदिर है और सेरिया जनजाति की क्या है? कुलदेवी है। सांबर, सांबरा माता पचपदरा बालोतरा में मंदिर है सांबरा माता का, जिसको लवणता की देवी कहते हैं। क्या कहते हैं? लवणता की देवी कहा जाता है। खलखानी माता लूणियावास जयपुर ग्रामीण, गद्दू का जहां पर मेला भरता है, गद्दू की सवारी, गद्दे की सवारी खलखानी, खलखानी माता की दोस्तों याद रखना। कंठेसरी माता उदयपुर में और आदिवासियों की क्या है? कुलदेवी। कंठेसरी माता आदिवासियों की कुलदेवी उदयपुर में। इडाना माता उदयपुर में मंदिर जो जगह दी गई है वो मंदिर की है, तो इडाना माता का मंदिर है उदयपुर में और आग से स्नान करने वाली देवी है ये। आग से क्या करती है ये? स्नान करती है दोस्तों। भरमर माता, भरमर माता का मंदिर है प्रतापगढ़ के अंदर। सरस्वती माता का मंदिर है पिलानी झुंझुनू में। सरस्वती माता का मंदिर पिलानी झुंझुनू में। जोगणिया माता का जो मंदिर है वो बेंगू चित्तौड़गढ़ व भीलवाड़ा में। बेंगू है ना चित्तौड़ का भाग, वहां पर, और भीलवाड़ा प्रॉपर में है जोगणिया माता का मंदिर। खेमल, खीमल या सेमकरी माता इंपॉर्टेंट है। खेमल, खीमल या सेमकरी माता का जो मंदिर है वो बसंतगढ़ दुर्ग जो सिरोही जिले में है वहां पर स्थित है। तो राटासण देवी कैलाशपुरी उदयपुर, कोडिया देवी बारह, बारह में सेरिया जनजाति की कुलदेवी है। सांबरा माता पचपदरा बालोतरा में मंदिर है और लवणता की देवी कहा जाता है। खलकानी माता लूनियावास जयपुर ग्रामीण में मंदिर है। कंठेश्वरी माता का उदयपुर में मंदिर है और आदिवासियों की कुलदेवी है। इडाना माता उदयपुर में मंदिर है और आग से स्नान करने वाली देवी इडाना माता ही है। बरमर माता का मंदिर प्रतापगढ़ में है। सरस्वती माता का मंदिर पिलानी झुंझुनू में है। जोगणिया माता का मंदिर बेंगू चित्तौड़ और भीलवाड़ा में है। खेमल या सेमकरी माता का मंदिर बसंतगढ़ दुर्ग चित्तौड़, बसंतगढ़ दुर्ग सिरोही के अंदर है दोस्तों। आगे चलिए, और अभी लोक देवियां स्क्रीनशॉट लीजिए यहां से, फिर आगे चलते हैं।
आगे देखिए, आगे सुंदा माता पढ़ा भी है, भीनमाल जालोर में। मनसा माता का मंदिर उदयपुर वाटी में है। हिचकी माता का मंदिर सनवाड़ उदयपुर में है। स्वांगिया माता जैसलमेर में मंदिर है और जैसलमेर के भाटी राजवंश की कुलदेवी है ये। स्वांगिया माता के उपनाम देखिए, सुगन चिड़ी यानी रूप आवड़ माता, सुगन चिड़ी आवड़ माता के नाम से स्वांगिया माता। नारायणी माता राजगढ़ अलवर में, नाई जाति की कुलदेवी और बहुत बार क्वेश्चन भी आया है नारायणी माता से। भद्रकाली माता का मंदिर है हनुमानगढ़ के अंदर। वापस देखिए, सुंदा माता भीनमाल जालोर, मनसा माता उदयपुर वाटी, हिचकी माता सनवाड़ उदयपुर, स्वांगिया माता जैसलमेर और जैसलमेर के भाटी राजवंश की कुलदेवी, सुगन चिड़ी का अवतार व आवड़ माता के रूप में इनको पूजा जाता है, यानी अन्य नाम आवड़ माता भी इनका है दोस्तों। नारायणी माता राजगढ़ अलवर और नाई जाति की कुलदेवी और भद्रकाली माता हनुमानगढ़। ये थी आपकी राजस्थान की कंप्लीट की कंप्लीट लोक देवियां जो आपके सामने हमने रख दी है। एक बार कमेंट कर दो फटाफट, कैसी लगी आज की क्लास। देखिए, जिन साथियों ने अभी तक लाइक नहीं किया, लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करने का कार्य जिन साथियों ने इनमें से कोई सा भी कार्य नहीं किया तो जल्दी से कर दें। और कोई भी डाउट है तो यहां पर इंस्टाग्राम आईडी दिखाई दे रही है नीचे आपको, उस पर जाइए और मैसेज करके जानकारी ले सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है दोस्तों। आप सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।